Do does did ये तीन ऐसे वर्ड्स हैं जिनके बिना आप अंग्रेजी ना तो बोल सकते हैं ना ही लिख सकते हैं। जी हाँ, ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ गाइस क्योंकि जैसे ही आप टेंस सीखना शुरू करते हैं या कह लीजिए इंग्लिश बोलना शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको डू और डज को समझना पड़ता है। उसके ठीक एक दिन बाद समझ लीजिए आपको डिड की ज़रूरत पड़ जाती है। तो अगर इन तीनों को आपने सही से नहीं समझा तो आप सही इंग्लिश कैसे बोलेंगे? और सही बताऊँ तो जो सबसे ज़्यादा गलतियाँ होती हैं ना, वो भी इसी पार्ट में होती हैं, क्योंकि इसके इंटरोगेटिव नेगेटिव अलग तरीके से बनते हैं और पॉजिटिव सेंटेंसेस अलग तरीके से बनते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि do does did को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है वो तो आपका जानना बहुत ज़रूरी है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। My name is Kanchan, you are watching me on Vidya sir. Channel को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लें सब्सक्राइब, उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल सकें। गाइज अगर आप सभी टेंसेस सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक घंटे में आपको 12 के 12 सभी टेंसेस आ जाएंगे, ये मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ। अब बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ये बता दूं मैं आपको कि do does did की बात कर रहे हैं, लेकिन एज हेल्पिंग वर्ब्स, ठीक है, मतलब जब ये मेन वर्ब की मदद करते हैं तब हम इन्हें कैसे यूज़ करते हैं उसकी बात कर रहे हैं। ये मैं बता दूं आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज़ होता है do does और पास्ट इंडेफिनिट में यूज़ होता है did. I think इतना तो आप सभी को पता है, लेकिन ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि नेगेटिव और इंटरोगेटिव सेंटेंसेस में हम इनका यूज़ करते हैं, पॉजिटिव सेंटेंसेस में नहीं करते। लेकिन एक जगह है जहां पॉजिटिव सेंटेंसेस में भी हम do does did का यूज़ करते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं तब तो आपको वीडियो में बिल्कुल एंड तक बने ही रहना चाहिए, और वो बहुत ही एडवांस लेवल की इंग्लिश होती है, तो वो आप ज़रूर से देखिएगा ध्यान से। तो अब आते हैं यहाँ पे कि अगर हम do does present indefinite में यूज़ करते हैं तो डू कब यूज़ करें, डज कब यूज़ करें, बहुत ही सिंपल है। अगर मैं आपको सिंगुलर और प्लूरल के हिसाब से बताऊं, मतलब एक वचन और बहुवचन के हिसाब से, तो जब बहुवचन हो ना सब्जेक्ट तो आप डू का यूज़ करते हैं, और सब्जेक्ट अगर एक वचन हो तो डज का यूज़ करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ही, she, it, ये सब एक वचन हो गए। सिंगुलर नाउन जैसे कि किसी एक व्यक्ति का नाम या फिर बॉय गर्ल इस तरीके से है तो आप इसका यूज़ करेंगे डज का। और उसके अलावा जितने भी प्लूरल हैं ना उनके साथ डू का यूज़ करेंगे। आई और यू को आप एक्सेप्शन समझें, आई और you singular हैं फिर भी इनके साथ डू का यूज़ होता है, ठीक है, ये आप याद रखिएगा। अब आते हैं यहाँ एक जो नॉर्मल स्ट्रक्चर होता है ना सेंटेंस का, वो क्या होता है, पहले सब्जेक्ट यूज़ करते हैं और अगर हेल्पिंग वर्ब है तो हेल्पिंग वर्ब, फिर मेन वर्ब और फिर हम ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं। और अगर उसमें नॉट भी है तो हम हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में नॉट लगा देते हैं, ठीक है। लेकिन प्रेजेंट इंडेफिनिट और पास्ट इंडेफिनिट की बात कर रहे हैं, ये दोनों ही टेंसेस जो हैं इनमें एक चीज़ ट्रिकी होती है कि पॉजिटिव सेंटेंस जो होते हैं ना इनमें, उनमें हम हेल्पिंग वर्ब्स का यूज़ नहीं करते हैं।
तो पहले एक आप पॉजिटिव सेंटेंस देख लीजिए, फिर हम उससे नेगेटिव बनाएँगे। मैं वहाँ जाता हूँ, इसके लिए हम यूज़ करेंगे आई गो there ठीक? आई यूज़ किया, गो यूज़ किया, there use किया, सिंपल, कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है। अब इसी को जब नेगेटिव बनाएँगे तो जो आई के साथ डू या डज में क्या आएगा? डू आएगा, उसे हम यूज़ करेंगे पहले, ठीक है? तो मैं वहाँ नहीं जाता हूँ बोलने के लिए आई, और फिर यहाँ यूज़ करेंगे do, I do not go there. तो देखिए हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में not, clear? तो जब नेगेटिव सेंटेंस बनाएँ तो do does की मदद लें। अब ये तो सरल है, आई गो था और यहाँ भी I do not go कर दिया। अब यहाँ आते हैं, वह वहाँ जाती है, यहाँ पे सब्जेक्ट है she, she के साथ हम यहाँ पर पॉजिटिव सेंटेंस में गो में ई एस लगा देंगे, बन जाएगा she goes there, ठीक। अब इसको जब नेगेटिव बनाएँगे, वह वहाँ नहीं जाती है, तो हम यहाँ यूज करेंगे शी के साथ क्या, डज या फिर do, does, ठीक है। तो she does not go there, देखिए यहाँ गोज था और यहाँ ये गो हो गया। यही तो नियम है पॉजिटिव सेंटेंसेस में, जब आपका सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो आप वर्ब में एस या ई एस जोड़ते हैं, ठीक। और नेगेटिव सेंटेंस में आप डू या डज की जब मदद लेते हैं तो आप जो उसके बाद मेन वर्ब यूज करते हैं ना, वो आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए, और यही गलतियां होती हैं सबसे ज़्यादा, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। जब आप do does did, मैं डिड की भी बात कर ले रही हूँ यहाँ पे, जब आप इनका यूज़ कर लें तो मेन वर्ब हमेशा बेस फॉर्म आएगी, ना तो सेकेंड फॉर्म आएगी, पास्ट की बात करेंगे अभी, ना तो सेकेंड फॉर्म आएगी, ना ही एस या एस लगेगा जब आप do does did का यूज़ कर लें तो। इस बात को ध्यान में रखेंगे, बिल्कुल आसान लगेगा सब कुछ। अब देखिए हम चेंज कर लेते हैं, प्रोनाउंस की जगह नाम यूज़ कर लेते हैं। रोहन वहाँ नहीं जाता, क्या बोलेंगे? रोहन के साथ क्या आएगा, डज या do? Does आएगा। रोहन क्योंकि सिंगुलर है, Rohan does not go there. अब रोहन के साथ मीरा को भी जोड़ देते हैं, दो लोग हो गए, प्लूरल हो गया, रोहन एंड मीरा। अब यहाँ पर डू आएगा, do not go there, वहाँ नहीं जाते, क्लियर। अब आगे आते हैं, अब समझ लेते हैं डिड को। अब आ गए पास्ट में हम। ये आसान इसलिए है क्योंकि आपको सब्जेक्ट की टेंशन नहीं लेनी कि सब्जेक्ट क्या होगा, आप किसी के भी साथ डिड का यूज़ करेंगे, चाहे सिंगुलर हो, प्लूरल हो या कुछ भी हो, ठीक। तो अब यहाँ आ जाते हैं, इसमें जो पॉजिटिव सेंटेंसेस बनते हैं पास्ट इंडेफिनिट में, उसका क्या रूल है कि हम कोई हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं करते और वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज़ करते हैं मेन वर्ब की। तो मैं वहाँ गई थी, क्या बोलेंगे? आई गो की सेकेंड फॉर्म वेंट there, ये पॉजिटिव है। अब नेगेटिव बनाएंगे, मैं वहाँ नहीं गई थी, क्या बोलेंगे? I did not, ठीक है, did not. अब क्या हम वेंट यूज करेंगे? नहीं, मैंने आपसे बताया कि अगर did, do, does जो भी यूज करें तो क्या आता है? वर्ब की first form, base form. I did not go there, clear. यहाँ पर ही गलतियां हो जाती हैं क्योंकि आदत होती है I went there बोलने की, तो I did not went there मुंह से निकल जाता है, बट इसको आपको अपनी हैबिट में लेकर आना है। वह वहाँ गई थी, अब ये शी है, शी है तो भी पॉजिटिव सेंटेंस भी सेम ही रहेगा, I went there, she went there. यहाँ पे देखिए वह वहाँ नहीं गई थी, I did not go there था, यहाँ पे बस शी है तो भी did he आएगा, क्लियर है ना? I did not और यहाँ पे गो there.
अब देखिए नाम भी यूज़ कर लेते हैं। मीरा वहाँ नहीं गई थी, Meera did not go there. अब तो ये सिंपल है ना, सिर्फ डिड लगाना है। रोहन और मीरा है तो भी हम डिड का यूज़ करेंगे। क्लियर? तो नेगेटिव सेंटेंस में डिड का यूज़ हमने कर लिया। अब साथ में सेंटेंसेस देख लेते हैं। वे रोज नहीं खेलते हैं, they do not play every day. ये आपका प्रेजेंट का है। लोग परवाह नहीं करते थे। पास्ट के लिए हम ये तो कहते हैं कि खाया, लिया, गया, इसके लिए हम इस तरीके से यूज़ करते हैं पास्ट इनडेफिनिट, राइट। लेकिन अगर ता, था, ती, थी, ते, थे आए तो भी वो पास्ट इनडेफिनिट होता है। मैं बोल रही हूँ नहीं खेलते थे तो क्या बोलेंगे, सॉरी नहीं करते थे है, ठीक है, नहीं करते थे। People did not care, did not care. किसी ने कुछ नहीं किया, नोबडी did anything. अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि हमने कोई नॉट नहीं यूज़ किया है तो ये डिड कैसे आ गया। तो गाइस ध्यान दें, ये मेन वर्ब है, यहाँ मैंने नो बडी यूज़ किया है ना, नो बडी मतलब कोई नहीं, नो बडी did anything, ये तो आपका मेन वर्ब है। यहाँ जब हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से सेंटेंस होगा। तब हमें नो बडी की जगह एनीबडी यूज़ करना होगा, anybody did not do anything, तब ये डिड यहाँ पर डू बन जाएगा। क्लियर? अब आते हैं यहाँ पे कुछ इंटरोगेटिव सेंटेंसेस देखते हैं, उनमें भी इनका यूज होता ही है। क्या आप टेनिस खेलते हैं? देखिए इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है कि बस हेल्पिंग वर्ब को हम सबसे शुरू में रख देते हैं। अगर क्वेश्चन वर्ड है तो उससे भी पहले वो आ जाता है, और सब्जेक्ट के बाद नॉट लगाते हैं अगर नॉट है तो। क्या आप टेनिस खेलते हैं? तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, डू, क्योंकि यू के साथ क्या आता है, do. Do you play tennis? तो देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। क्या आप कहानियां सुनते थे? सुनते थे तो हम क्या यूज करेंगे, did. Did, did you listen to stories? Clear? अब आते हैं यहाँ पे, क्या आप खिड़कियां नहीं तोड़ते हैं? बड़ा ही अटपटा सा सवाल है ना ये, लेकिन जब आप क्रिकेट खेलते हैं तो खिड़कियां तो टूटती हैं ना, तो उस पर ये सवाल कर सकते हैं, क्या आप खिड़कियां नहीं तोड़ते हैं? तो यहाँ देखिए नहीं भी, हम क्या बोलेंगे यहाँ पे, डू, क्योंकि तोड़ते हैं, हैं। Do you not break windows? अब यहाँ पे हमने यू के बाद not use किया। ध्यान दें जब कॉन्ट्रैक्शन में यूज़ करते हैं ना इसको, तो ये और ये दोनों जुड़ जाते हैं, तो यहाँ, यहाँ पर आप बोल सकते हैं don't you, ठीक है, don't you break windows. Clear? अब यहाँ देखिए, क्या आपने खाया नहीं, तो ये पास्ट की बात हो गई, हम यूज़ करेंगे डिड। क्या बोलेंगे, did, did you not eat, did you not eat. अगर हम इसे साथ में जोड़ेंगे तो क्या बोलेंगे, डिडंट you eat. Clear? अब आगे आते हैं, देखिए क्वेश्चन वर्ड के साथ भी देख लेते हैं। रिया कहाँ काम करती है, तो कहाँ की इंग्लिश सबसे पहले वेयर, अब करती है तो यहाँ पे रिया है, डज होगा, ठीक है। वेयर डज रिया वर्क, यहाँ तुम कहाँ काम करते थे, वेयर did, अब क्योंकि पास्ट की बात है, वेयर did you work.
तो गाइस अब बात करते हैं, ये तो आपने समझ लिया कि हम नेगेटिव और इंट्रोगेटिव में कैसे यूज़ करें। अब इंपॉर्टेंट बात है कि do does did का यूज़ हम पॉजिटिव सेंटेंसेस में नहीं करते, बट टू ऐड एम्फेसिस, जब आप जोर देकर बोलते हैं तो आप इनका यूज़ करते हैं, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब भी आप किसी एडवांस स्पीकर को सुनेंगे तो वो इसका यूज़ ज़रूर करता है। मैं वहाँ जाता हूँ, अगर आप नॉर्मल बोलते हैं तो क्या बोलते हैं, आई गो there. अब मान लीजिए मैं कहूँ नहीं आप नहीं जाते हैं, तो आप जोर दे के बोलेंगे मैं वहाँ जाता हूँ, ठीक है। तो जो ये जोर देने की बात है उसके लिए हम उसी टेंस के हेल्पिंग वर्ब को वहाँ पर यूज़ करते हैं, ठीक। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम डू का यूज़ करेंगे अगर आई है तो। तो I do go there, मैं वहाँ जाता हूँ, इससे पता चल गया कि जोर देकर बोला। यहाँ देखिए वह वहाँ जाती है, नॉर्मली she goes there, जोर दे के बोल रहे हैं she does go there. यहाँ देखिए वो वहाँ गई थी, पास्ट की बात की, she went there, normal sentence, वह वहाँ गई थी, she went there, लेकिन जोर दे के बोल रहे हैं she did go there. तो यहाँ पे did use होगा। तो यहाँ भी, यहाँ भी आपको ये रूल ध्यान में रखना है कि जब do does did का यूज़ कर लिया तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। तो बस she did go there, she did go there, वो वहाँ गई थी, जोर देकर बोल लिया। तो आपके सामने कभी इस तरीके से सेंटेंस आए तो आप ये ना सोचें कि ये गलत है, ये सही है, हम वो करते हैं, we do that normally, लेकिन जोर देके बोल रहे हैं we do do that, हम वो करते हैं, why don't you believe us, ठीक। मैंने वो किया था, अरे भाई किया था, तो I did that normal है, लेकिन जोर देके बोलेंगे I did do that. Clear हुआ कि किस तरीके से इसे यूज करते हैं। अब आपके लिए क्वेश्चन है, मैंने उससे बात की थी, ठीक, सिंपल सेंटेंस है I talked to her, लेकिन जब आप थोड़ा सा स्ट्रेस दे के बोल रहे हैं ना, जोर दे के बोल रहे हैं, तो आप क्या बोलेंगे, I did talked to her और I did talk to her. Comment section में लिख के जल्दी से बता दीजिए और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के साथ। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक भी कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको कोई टॉपिक चाहिए स्पेशली तो कमेंट सेक्शन में आप।